हेलो एवरीवन, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel best notes tutorial पर। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और ये एमसीक्यू हैं आपके Uttarakhand previous year exam paper से रिलेटेड, वहीं से ये प्रश्न लिए गए हैं। तो आप सभी लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बिना देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं मनवर सिंह आप लोगों के बीच फिर से वापस। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है अधिशासी, ऑप्शन बी है अधिशासी, ऑप्शन सी है अधिशासी और ऑप्शन नंबर डी है अधिशासी। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर ए अधिशासी। ये एक शुद्ध शब्द है। अगला एमसीक्यू है, समस्त कारणों के रहते हुए भी कार्य की उत्पत्ति न हो तो अलंकार होता है। विभावना, विशेषोक्ति, अप्रस्तुत प्रशंसा और स्वभावोक्ति। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर बी विशेषोक्ति। समस्त कारणों के रहते हुए भी कार्य की उत्पत्ति न हो तो अलंकार होता है विशेषोक्ति। ओके, अगला एमसीक्यू है दोस्तों, निम्नलिखित में से सुरसरी का पर्यायवाची शब्द है। निकेत, जानवी, मधवा, अंबर। तो सही जवाब है ऑप्शन बी जानवी। सुरसरी का पर्यायवाची शब्द क्या है? जानवी। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से सन्मति का संधि विच्छेद है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही जवाब होगा, सत प्लस मति, ये सन्मति का संधि विच्छेद है। ओके, अगला एमसीक्यू है, निम्न में से उत्पत्ति की दृष्टि से सौभाग्य शब्द है। तत्सम, तद्भव, देशज, आगत। तो सही जवाब है तत्सम। उत्पत्ति की दृष्टि से सौभाग्य शब्द है तत्सम। ओके, अगला एमसीक्यू है, निम्न में से पत्राचार के किस रूप प्रारूप में संबोधन और स्वनिर्देश नहीं होता है? ज्ञापन, सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र और अनुस्मारक। तो ज्ञापन आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला एमसीक्यू है, गरम शब्द निम्न में से किस भाषा से हिंदी भाषा में आया है? गरम शब्द निम्न में से किस भाषा से हिंदी भाषा में आया है? संस्कृत, अरबी, फारसी, अंग्रेजी। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी फारसी शब्द से, और फारसी भाषा से गरम शब्द आया है हिंदी भाषा में। अगला एमसीक्यू है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन है। क, घ, स, च। सही जवाब है आपका ऑप्शन डी स्पर्शी संघर्षी व्यंजन है च। अगला एमसीक्यू है, कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी अनिश्चयवाचक सर्वनाम। कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है? वह है अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
अगला एमसीक्यू है, जो सज्जन होता है उसका सभी लोग आदर करते हैं, किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मिश्र वाक्य आपका सही जवाब होगा। जो सज्जन होता है उसका सभी लोग आदर करते हैं, ये मिश्र वाक्य है। और यदि अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगला एमसीक्यू है, वह घर पहुंच गया, इस वाक्य में पहुंच गया निम्नांकित में से किस क्रिया का उदाहरण है? प्रेरणार्थक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, संयुक्त क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त क्रिया। ओके, अगला एमसीक्यू है, पानी पीकर घर पूछना का अर्थ क्या है? अनोखा काम करना, विपरीत काम करना, आराम से सोचना, काम निकलने के बाद सोचना। तो सही जवाब होगा काम निकलने के बाद सोचना, पानी पीकर घर पूछना। अगला एमसीक्यू है, निम्नांकित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द है ज्योत्सना, गुण दोष, मुदिता और संहिता। तो सही जवाब होगा आपका गुण और दोष, ये पुल्लिंग शब्द है। बाकी मुदिता भी किसी स्त्री का नाम होता है और संहिता भी और ज्योत्सना भी। अगला एमसीक्यू है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए मिला है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, तो किस रचना के लिए मिला है? पुनर्नवा, अशोक के फूल, चंद्र चारों चंद्रलेख और आलोक पर्व। तो सही जवाब होगा आलोक पर्व, ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगला एमसीक्यू है, निसीम व उत्पत्ति शब्दों के विलोम शब्दों का सही जोड़ा है। निसीम असीम, उत्पत्ति मृत्यु, निसीम सीमित, उत्पत्ति नाश, निसीम ऊंचाई, उत्पत्ति समग्र, निसीम बिना सीमा के, उत्पत्ति और समापन। तो सही जवाब है ऑप्शन बी, निसीम सीमित, उत्पत्ति और नाश। अगला एमसीक्यू है, अभिजात शब्द का अर्थ है पूज्य, भौरा, सूर्य, कमल। तो पूज्य आपका सही जवाब होगा। अभिजात शब्द का जो अर्थ है वो है पूज्य। अगला एमसीक्यू है, यौगिक संज्ञा कहते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं, जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द सार्थक हों, जिन संज्ञाओं में न्यूनतम एक शब्द सार्थक हो, जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द निरर्थक हो, और जिन संज्ञाओं में एक सार्थक और एक निरर्थक शब्द हो। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब होगा, जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द सार्थक हों वो यौगिक संज्ञा कहलाते हैं। तो अगला प्रश्न है, प्रश्न का सही वर्ण विच्छेद है। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही जवाब होगा, प धन र धन अ धन श धन न धन और अ। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही जवाब होगा। दोस्तों आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। I hope कि आपको आज की वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। तो कुछ जानने को मिला है तो कमेंट कीजिए और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जो भी तैयारी करने वाले होंगे। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.